कि तूट कर बिखर चुका है सबकुछ मेरा धड़कन कहीं तो दिल कहीं पे मिलेगा कि मैं कैसे मरा पूछना आईने से मैं कैसे मरा पूछना आईने से सारे प्रस्नों का उत्तर वहीं से मिलेगा और आखरी से आप सब को मैं आप सब के लिए पढ़ता हूं कि जितने दिल जले है सब मेरे पास आएं चैन उनको मेरी साहरी से मिलेगा कि इसके बाद कुछ छोड़ी छोड़ी नजबे हैं वो पढ़कर मैं जायत लूँगा कि तुम आशिक हो उस वक्त के हम इस वक्त के दिवाने हैं जिन जख्मों से तुम तूट चुके वो मेरे तकिये के इस दिवाने है और अगली कुछ ऐसे है कि तरी हर चीज छुपा कर ति यारा देखकर जाना तुम तेरी हर चीज छुपा कर रखी थी यारा देखकर जाना तुम अल मीरे में जख्म पड़े हैं कभी वक्त मिले तो आना तुम और अगली जो नजब बिया मैं आपको देश करता हूं कि खाब विखरे हैं आखों में इतने मेरे कि अब तो बिस्तर में जाने से डर लगता है मेरे अपनोंने लोटा है मुझे इस कदर कि तुम्हें अपना बनाने से डर लगता है कुछ चंद लाईने दोस्ती के लिए चुकि आता हूं तो अभी हाल फिलाव में दोस्ते भी दोका काया हूं तो कुछ तारीफे पढ़ूंगा फिर उसके बारे में बोलूंगा कि जहां चार यार मेरे बैठे हैं वहां पीने की तलब रखूंगा तुम मिष्ट में मरना चाहो मैं जीने की तलब रखूंगा और पूछती है मुझसे दिल में किसे कहा और कब रखूंगा जो गम्मे मेरे सामिल होगा उसे वहां और तब रखूंगा दोस्ती के लिए तो दोस्त से बेतर जहां में कोई नहीं होता बट मैंने दोस्तों को भी धोका देते देखा है तो एक छोटी सी तंज है सुनिएगा निभाने में रुकावाट आने लगी है क्या निभाने में रुकावट आने लगी है या रिस्तों में गिरावट आने लगी है क्या अब वो दोस्त नजर नहीं आता मुसीबत में दोस्ती में मिलावट आने लगी है ताइम है है चले एक आखरी है जो मैं हर जगह बढ़ता हूँ पुरानी हैं लोग को पसंद आती है कि चांद किसको किसको पसंद है याँ तो शब को पसंद है मेरी इसी थोड़ी दुश्मनी है सुनिएगा दुश्मनी को मैं अलफाजों मैं सुनाता हूँ आपको कि है चांद मेरा बहरूपिया जिसको रूप बदलते देखा है जो भेदभाव तुम करते हो मैंने देखा है और जाना है रकीबों से जलन होती है पर चांद को अपना माना है कि ए चांद तेरे गलियारे में मैं आखें पूरी निचोड़ दूँ मिले जो कोई माज ऐसी तो दुछ से नफ्रत करना चोड़ दूँ